हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो chilli paneer की रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पे 200 ग्राम पनीर ले लिए हैं और देखिए ग्रीन चिल्ली, लहसुन, हरा लहसुन, उसका लीव्स और ये प्याज और शिमला मिर्च। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच मैदा। अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल लूँगी, थोड़ा सा आधा टीस्पून, और आधा टीस्पून मैं गोल मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर डाल दूँगी। इसे मैं अच्छा से चला लूँगी, मिक्स कर लूँगी अच्छा से। अब मैं इसमें पनीर के टुकड़ों को डाल के कोटिंग कर लूँगी। वन बाई वन ही डालिएगा, ज़्यादा एक साथ मत डालिएगा। आप कोटिंग कर लीजिए अच्छा से चला के। ज़्यादा एक साथ डाल देंगे पनीर तो अच्छा से कोटिंग नहीं होगा। और देखिए हो गया, मैं इसे वन बाई वन निकाल के रख लेती हूँ। और देखिए मैंने दूसरा ट्रिप भी डाल दिया है। अब मैं इसे भी निकाल के रख लेती हूँ। अब मैं कढ़ाई बैठा दे रही हूँ, इसमें तीन चम्मच मैं अपने अंदाज के अनुसार तेल डाल दूँगी। अब मैं वन बाई वन इसमें पनीर के टुकड़ों को डालूँगी। ज़्यादा एक साथ मत डालिएगा फ्रेंड, नहीं तो आपको इसको फ्राई करने में दिक्कत हो जाएगी। और मैं फोक के सहायता से इसे उलाट रही हूँ, नहीं तो ये उलटने में दिक्कत हो जाएगी। और देखिए ये इसके सहायता, फोक के सहायता से आराम से आप इसको उलाट सकते हैं। देखिए अब मैं ये फ्राई हो गया है और मैं इसे निकाल लेती हूँ। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए हम हमने सारे पनीर को फ्राई करके निकाल लिया है। अब मैं कोई दूसरा ऑयल नहीं लूँगी, इसी ऑयल में मैं अब ग्रीन चिली डाल रही हूँ, छोटे टुकड़ों में काट के डाली हूँ। वैसे तो ये chilli paneer है ही है, इसमें तो तीखा होता ही है ये सब्ज़ी, लेकिन मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है, अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा। लहसुन और जो लहसुन काट के रखी थी वो डाल दी हूँ। और देखिए ये ग्रीन लहसुन है, अभी तो ठंडी का मौसम है, ये ग्रीन लहसुन बहुत ज़्यादा मिलती है, ये भी मैंने डाला है इसमें। और इसे मैं अब चला लूँगी।
अब फ्लेम को लो कर दूँगी ताकि हमारी ये तड़का जले ना। अब मैं एक प्याज को छोटे टुकड़ों में काट के रखी हूँ, एकदम चॉप छोटे छोटे चॉप की हूँ, उसे भी डाल देती हूँ। लो फ्लेम पे ही इसे पकाना है। देखिए अब इसे भी मैं चला लूँगी। इस तड़के को लो फ्लेम पे ही चलाइएगा। अब मैं इसमें शिमला मिर्च और एक प्याज को जो मैंने बड़े टुकड़ों में काट के रखा था, इन दोनों को मिला लेती हूँ। फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी में ज़्यादा फ्राई नहीं होती है, बस इसका कच्चापन हट जाए इतना ही आपको फ्राई करना है। वैसे तो इस सब्ज़ी में टमाटर नहीं आता है, डाला जाता है, लेकिन मैंने एक टमाटर बड़ा साइज़ का डाला है, जिससे सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही बढ़ गया था। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप भी प्लीज़ मेरे कहने से इस सब्ज़ी में टमाटर ज़रूर डालिएगा। अब मैं नमक डाल देती हूँ और टमाटर, और मैं तो आपको यही सजेशन दूँगी कि आप भी टमाटर डालिएगा फ्रेंड्स, इससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और delicious बना था। और देखिए इसे भी मैं चला लेती हूँ इसके साथ। और देखिए मैंने कुछ यहाँ पे सॉस ले लिए हैं। अब मैं नमक डाल देती हूँ। नमक अपने अंदाज से ही डालिएगा फ्रेंड, क्योंकि सारी सॉस में नमक होती है और ये सॉस से ही ये पनीर, chilli paneer बनता है। और मैं इसमें देखिए एक चम्मच विनेगर डाल रही हूँ, इसे भी मिक्स कर लूँगी। एक चम्मच soya sauce, red chilli sauce एक चम्मच। सब मैंने एक चम्मच एक चम्मच ही लिया है फ्रेंड्स, इसलिए मैं दिखा के आपको डाल रही हूँ। और ये टोमेटो केचप भी एक चम्मच है। बस मैं इन चारों को एक साथ अच्छे से फ्राई कर लूँगी, एक मिनट तक फ्राई करूँगी। इसमें अलग से पानी मत डालिएगा फ्रेंड्स। वो जो हम लोग कोटिंग करके मैदा और कॉर्नफ्लोर का जो बचा हुआ रखे हैं, उसी में मैं पानी डाल दूँगी और उसे अच्छा से घोल एक तैयार कर लूँगी। देखिए मैंने घोल तैयार कर लिया और इसे अच्छा से घोल तैयार कीजिएगा ताकि इसमें कोई लम्स न रह जाए।
और इस घोल को मैं इसमें डाल दूँगी और भी बस इसे एक सेकंड के लिए चलाते रहिए। अभी ज़्यादा पानी मत डालिएगा, इसे चलाते रहिए। फ्लेम को बढ़ा दीजिएगा फ्रेंड्स और इसे चलाते रहिए। इसके बाद हम आधा कटोरी पानी और डालेंगे। आपको अगर ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप एक कटोरी भी डाल सकते हैं, बट मैं आधा कटोरी ही डाली हूँ। अगर आप लोग ग्रेवी पसंद करते हैं तो आप एक कटोरी भी डाल सकते हैं। अब मैं अपने फ्राई किए हुए पनीर को भी डाल दूँगी। देखिए मैंने फ्राई किए हुए सारे पनीर को इसमें डाल दिया और इसे भी अच्छा से चला लीजिए। और ये chilli paneer फ्राइड राइस और चाउमीन के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। अगर बटर रोटी बना रहे हैं तो आप बटर रोटी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। और देखिए हमारा chilli paneer कितना delicious लग रहा है। अगर मेरी चैनल में ये आपका रेस, ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। और देखिए मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ, आप भी इसी तरीके से बनाइएगा फ्रेंड्स और खाइएगा। और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए कितनी delicious लग रही है मेरी ये सब्ज़ी। मैंने इसे सर्व कर लिया और हरे प्याज से मैंने गार्निश कर दिया। और देखिए कितना delicious है ये सब्ज़ी। तो bye friends and take care all of you.